हेलो दोस्तों, आज हम सीखने वाले हैं कि फ़ोन, मोबाइल फ़ोन्स हो गए या टीवीज़ हो गए, जो उनकी स्क्रीन होती हैं उसे हम कैसे क्रिएट कर सकते हैं या उसका जो शेडर होता है वो हम कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो उसके लिए मैंने आज एक ये मॉडल लिया है ओल्ड टीवी का। इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा, जहां से आप इसे डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हैं अपने प्रोजेक्ट्स के लिए। तो आज हम यहाँ पे इसका स्क्रीन का जो शेडर बनाएंगे, इसके स्क्रीन के शेडर के लिए अब मैं इसके जो फेस है यहाँ पे स्क्रीन का ये सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे जाता हूँ मैं असाइन न्यू मटेरियल पे। इसके अंदर शेडर के अंदर ए आई स्टैंडर्ड सरफेस शेडर, इसके अंदर हमें जाना है। बेसिकली अगर हम कोई भी स्क्रीन बना रहे हैं तो वो क्या करते हैं, एक तो डिस्प्ले तो करता ही करता है, जो भी इमेज उसके ऊपर होती है वो डिस्प्ले करेगा, प्लस जो लाइट एमिट होती है उस कलर की पर्टिकुलर, वो लाइट जो है वो एमिट करता है। तो वो एमिशन के लिए हमें क्या करना है, आज इसके अंदर हम एमिशन के अंदर जाएंगे और यहाँ पे इसको, इसकी जो वैल्यू है एमिशन की वेट वो फुल कर देंगे और यहाँ पे एक फाइल लिंक करेंगे। कोई भी हमारी जेपेग फाइल हम लगा के देख लेते हैं। तो मैं यहाँ पे अपना बैनर ले लेता हूँ, ये हम लगा लेते हैं। तो ये हमने अप्लाई कर दिया है। अब ये एक्चुअली हमें दिख इसलिए नहीं रहा है क्योंकि ये हमें शेडिंग मोड पे जाना पड़ेगा। उसके लिए मैं यहाँ पे फाइव प्रेस सॉरी सिक्स प्रेस कर देता हूँ। तो ये हमारा देख पा रहे हैं आप, मैं शेडिंग मोड में आ गया हूँ। तो ये जो लोगो है मेरा वो यहाँ पे दिख रहा है। तो अब इसके लिए अब हम क्या करेंगे, ये हमने लगा दिया है तो ये एक्चुअली खुद ही एक लाइट शेडिंग प्रॉपर्टी बन जाती है यहाँ इसकी। तो मैं आपको दिखाता हूँ रेंडर व्यू में कि ये कैसा दिखता है। तो देख पा रहे हैं ये हमारी जो स्क्रीन है आ चुकी है। जो इसकी आप लाइट यहाँ पे देख रहे हैं, ग्राउंड पे भी आ रहा है हल्का सा रिफ्लेक्शन, जो साइड है यहाँ पे भी आ रहा है। तो मैं आपको और अच्छे से आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे कोई एक ऑब्जेक्ट रखते हैं इसके स्क्रीन के सामने ताकि हमें बिल्कुल ये क्लियरली पता चल सके। अभी मैं इसको पॉज कर देता हूँ। यहाँ पे ये मैंने एक स्फेयर ले लिया है। अब मैं इसको प्ले करता हूँ तो यहाँ पे देख पा रही है ये एक्चुअली में जो है अपनी जो है लाइट यहाँ पे एमिट कर रहा है।
I hope so guys आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू गाइस, आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।